नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel competition boss पर और मैं हूं Nitesh. आज हम बात करेंगे नीट के बारे में। दोस्तों, नीट जैसा कि आपको पता है, जिन लोगों ने साइंस स्ट्रीम से ट्वेल्थ पास किया है और साइंस स्ट्रीम में जिनके पास बायोलॉजी थी यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो था, वो इस एग्जाम में अपियर हो सकते हैं। इस एग्जाम में अपियर होने के बाद आप डॉक्टर बनते हैं, यानी कि मेडिकल कॉलेजों में प्रवेश के लिए ये एग्जाम लिया जाता है, जो कि पहले सीपीएमटी या पीएमटी के नाम से हुआ करता था। इस बार इस एग्जाम में काफ़ी सारे चेंजेस देखने को आपको मिलेंगे और काफ़ी सारा जो प्रोसेस है वो भी इसका बदल गया है। पहली बात तो इस एग्जाम को जो है इस बार एनटीए यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी करवा रहा है और 30 नवंबर इसके आवेदन की लास्ट डेट है। आवेदन आपने भर दिया होगा, नहीं भर दिया तो आप आवेदन को जल्दी से जल्दी भरें। इस एग्जाम का सिलेबस भी जारी हो चुका है। इसी पर अपन जो है विशेष रूप से फोकस करने जा रहे हैं कि आपको कहां-कहां किस-किस सेक्शन में तैयारी करने की जरूरत है और क्या-क्या तैयारी आपको करनी है। देखिए, नीट एग्जाम में आपको मालूम है तीन घंटे आपको मिलेंगे। सत्रह से पच्चीस वर्ष अगर इस बीच आपकी आयु है तो आप इस एग्जाम में अपियर हो सकते हैं। ग्यारह भाषाओं में ये एग्जाम होने जा रहा है, ना केवल इंग्लिश में ही, है ना। पहले केवल इंग्लिश में होता था, अब ये आपको ग्यारह भाषाओं का विकल्प यहाँ मिलने जा रहा है। तो अपन सिलेबस की बात करें तो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीन पार्ट में आपका ये सिलेबस बटा हुआ है और इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री तो जो है कंपलसरी है, बायोलॉजी दो भागों में बटी हुई है, कंपलसरी सभी है लेकिन बायोलॉजी को दो भागों में बांटा गया है। फिजिक्स केमिस्ट्री के 45 45 क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं और बायो का जो सेक्शन है वो दो पार्ट में है। पहले पार्ट में आपका बोटनी है जहां 45 क्वेश्चन है, दूसरे पार्ट में आपका जूलॉजी है जहां भी 45 क्वेश्चन है। इस प्रकार टोटल जो है 90 नंबर्स ये अलग शामिल आपके हो जाते हैं। अब अपन इसमें ये देखें कि भाषाएं वो कौन-कौन सी हैं जिस भाषा में आप इस एग्जाम को दे सकते हैं। तो देखिए, इंग्लिश के साथ साथ हिंदी है, तो हिंदी इस मतलब हिंदी में एग्जाम होना एक बहुत ही बड़ा क्रांतिकारी परिवर्तन है, यानी कि हिंदी भाषी लोगों के लिए बहुत ही अच्छा है, क्योंकि इंग्लिश में अपन पूरी बात या किसी अन्य भाषा में आप पूरी बात कम्युनिकेट नहीं कर पाते। और वैसे भी कहा गया है कि आप जिस भाषा में अच्छे से कम्युनिकेट कर सके उसी भाषा में आपको बात करनी चाहिए या आपका माध्यम उसी भाषा का होना चाहिए। तो यहाँ ग्यारह भाषाएं आपके सामने हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। हिंदी, इंग्लिश, मराठी, उड़िया, कन्नड़, तमिल, तेलुगु, बंगाली, गुजराती, असमी और उर्दू। फिर आप ग्यारह भाषाएं सुन लीजिए, हिंदी, इंग्लिश, मराठी, उड़िया, कन्नड़, तमिल, तेलुगु, बंगाली, गुजराती, असमी और उर्दू। इन ग्यारह भाषाओं में जो है इस बार नीट का एग्जाम होने जा रहा है। तो दोस्तों, ये थी सारी जानकारी नीट के बारे में जो आपके बहुत ही काम की साबित हो सकती है। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। आप अगर चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि आपको इस तरह के वीडियोज लगातार मिलते रहें। लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा ताकि लोगों को इसका लाभ मिल सके। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही किसी यूजफुल वीडियो में मैं आपको फिर मिलता हूं, तब तक के लिए नमस्कार।